स्वागत है दोस्तों आप सबका U_Crypto परिवार में। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं बिटकॉइन फ्यूचर के बारे में। कल ये हमें स्वैप करने के लिए अवेलेबल हो चुका है। अभी तक उन्होंने पूरी डिटेल्स जानकारी नहीं दी, लेकिन उन्होंने जितनी जानकारी दी है उसके ऊपर हमें क्या करना चाहिए, क्या स्ट्रेटेजी अप्लाई करना चाहिए, विड्रॉल करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए। रेट तो बहुत कम लगा है, होल्ड करना तो नॉर्मल सा बनता है दोस्तों। तो इसमें क्या करना चाहिए, इसकी पूरी डिटेल जानकारी आपको आज के वीडियो सेशन में दी जाएगी। और बिटकॉइन मैगजीन में एक ट्वीट आया है जिसका प्रेडिक्शन किया है रॉबर्ट कियोसाकी ने कि बिटकॉइन 120 के डॉलर्स तक जाएगा नेक्स्ट ईयर तक। तो अब अगर बिटकॉइन 120 के डॉलर्स तक जाता है तो इसका फायदा हमें क्या होगा? जो हम फ्री माइनर से, जो हम छोटे-छोटे कॉइन्स जो जमा कर रहे हैं, बिटकॉइन का रेट बढ़ने से हमें क्या फायदा होगा, इसका पूरा कनेक्शन आज की वीडियो सेशन में आपको दिया जाएगा। स्वागत है आप सबका आपका चैनल U_Crypto, क्रिप्टो की दुनिया, फ्री माइनिंग की दुनिया। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पुराने followers bell icon all set पे दबा दीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो दोस्तों देखो, एक छोटा सा अपडेट है, avive वर्ल्ड में आया है, तो उनका पार्टनरशिप हो रहा है बाय कॉइनमिन के साथ और उन्होंने एक बहुत अच्छी ना लाइन डाली, वो मैं आपके साथ बस शेयर कर लेता हूँ। Say goodbye to gas fees with a cashless experience. तो यहाँ से उन्होंने पूरा इंस्ट्रक्शन दे दिया है कि जब भी हम avive कॉइन्स विड्रॉ करेंगे हमें गैस फी लगने वाली नहीं है। तो ये बहुत अच्छा लेजिट ऐप है, पोटेंशियल बहुत है। जिन लोगों ने अभी तक माइनिंग चालू नहीं की आज से ही चालू कर लीजिए, और जो लोग पुराने लोग हैं रेफर कर लीजिए, स्पीड बढ़ा लीजिए avive में, क्योंकि बहुत जल्दी अभी ये पार्टनरशिप करना चालू हो गया, मतलब लिस्टिंग इसकी जल्द ही हो सकती है। तो बिटकॉइन मैगजीन में क्या न्यूज आया था वो हम शेयर कर लेते हैं। तो बिटकॉइन मैगजीन में इन्होंने बताया है रॉबर्ट कियोसाकी, रॉबर्ट कियोसाकी कौन है, क्या है, इसका अगर मैं पूरा डिटेल बता दूं तो वीडियो कम पड़ जाएगी। बहुत बड़ा इन्वेस्टर है, बहुत बड़े अच्छे अच्छे किताब लिखे हैं जिन्होंने बहुत सारे रिकॉर्ड्स किए हैं, रिच डैड पुअर डैड का लेखक है ये। तो इन्होंने प्रेडिक्ट किया है कि बिटकॉइन 120 के तक जाएगा नेक्स्ट ईयर तक। इस न्यूज को कवर किया है, बहुत सारे मैगजीन्स ने कवर किया है। Robert Kiyosaki predicts bitcoin price rally to 120 के। तो उसी न्यूज को इसका रिसेंटली स्टार्टेड चार्टर्ड ने भी उनको ट्वीट किया है कि प्रेडिक्ट किया है। उन्होंने क्या प्रेडिक्ट किया है, देखो, issued a prediction that 50K prediction of bitcoin by the end of 2023, मतलब 2023 के एंड में इसकी प्राइस 50K हो जाएगी बिटकॉइन की, और 120K by the year of 2024। तो अभी ये प्रेडिक्शन आ चुका है। अभी मार्केट में तो सब जगह न्यूज चल रहा है कि आफ्टर दिसंबर हाल्विंग होने वाली है, उसके बाद BULL RUN आने वाला है, बिटकॉइन का प्राइस फिर से 65,000 के ऊपर जाने वाला है। ये न्यूज़ तो हमें मालूम थी, लेकिन अभी ये प्रेडिक्शन, ये बंदा ऐसे ही प्रेडिक्ट नहीं करता। रॉबर्ट कियोसाकी बहुत अच्छे अच्छे इससे पहले भी उन्होंने प्रेडिक्शन किया है। तो अभी अगर ये प्रेडिक्शन सच आती है और बिटकॉइन 120K तक जाता है, 120K डॉलर्स तक अगर बिटकॉइन जाता है, तो सभी कॉइन्स के रेट बढ़ते हैं दोस्तों, सभी कॉइन्स के रेट बढ़ते हैं। अभी देखो बिटकॉइन का रेट कितना है, थर्टी के डॉलर्स है। ये फिफ्टी के हो जाएगा मंथ एंड तक, फिफ्टी के हो जाएगा ईयर एंड तक, और अगले साल तक 120 के हो जाएगा ये। तो उस वक्त हर चीज़ बढ़ता है, बीएनबी बढ़ता है, इथेरियम बढ़ता है, लिटकॉइन बढ़ता है, डोजे बढ़ता है, ट्रॉन बढ़ता है। तो उस वक्त सभी में BULL RUN आते हैं। और ये छोटे-छोटे कॉइन्स जो होते हैं ना, जो हम लोगों ने भी माइनिंग में जमा किए हैं, कुछ भी हो, जो भी हमें मिले हैं, सुपर एक्स के मिले हैं, ओमेगा के मिले हैं, रेनेक के मिले हैं, इन सब में पोटेंशियल आ जाता है। ये ten X, hundred X, thousand X भी इनमें ग्रोथ हो जाती है। मतलब अगले साल तक हमारे पास, अगर आपके पास ट्वेंटी डॉलर्स के डोजे है तो ये दो सौ डॉलर्स के हो जाएंगे। आपके पास एक या दो डॉलर का सेलो है तो ये बीस डॉलर या दो सौ डॉलर का भी हो जाता है। तो ऐसे है, जो भी कॉइन्स आपने माइन किए हैं संभाल के रखना, होल्ड करके रखना, एक साल में कुछ भी हो सकता है। कोरडाओ, कोरडाओ कुछ भी कर सकता है अभी। अगर ये वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी के डॉलर तक बिटकॉइन जाता है तो हमारा कोर थाउजेंड डॉलर तक पक्का जाएगा, hundred and one percent thousand dollar तक कोर जा सकता है। और अभी जो लोग माइनिंग कर रहे हैं, इसमें हमें ऑलरेडी ओपन एक्स नाम का टोकन मिल रहा है, इसमें माइनिंग कर लो, क्योंकि इसकी लॉन्चिंग लिस्टिंग मार्च 2024 में होने वाली है। तो बराबर BULL RUN के वक्त हमें ये कॉइन्स मिलेंगे और BULL RUN में अगर कॉइन लिस्ट होता है तो रेट बहुत तगड़ा निकलता है दोस्तों। तो कोई भी मिस मत करना, इसमें माइनिंग चालू रखना कोरडाओ में। कोरडाओ सतोशी, बहुत लोगों का कंफ्यूजन है, ये दोनों एक ही ऐप है दोस्तों। अब चलते हैं हमारा मेन टॉपिक बिटकॉइन एफ की तरफ। तो ये हमें स्वैपिंग के लिए अवेलेबल होने वाला था। तो कल इनके ट्वीट आए बहुत सारे, कल ट्वीट तो बिल्कुल नहीं आया, तो कल सिर्फ टेलीग्राम पे मैसेज आए थे दो तीन, और आज उनका ट्विटर पे ये ट्वीट आया है। तो ये यहाँ पर ट्वीट में सिर्फ उन्होंने एड्रेसेस दिए हैं, बिटकॉइन एफ का, बाइनेंस का एड्रेस दिया है। तो अगर ये बाइनेंस का एड्रेस अगर हम कॉपी करके अभी लेके जाते हैं बीएससी स्कैन पर, तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्राइस नहीं दिया है, मतलब लिस्टिंग नहीं हुई है, ठीक है। सप्लाई मिल रही है, सप्लाई कितनी है, एट पेटा, मतलब बहुत बड़ी सप्लाई है। मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन, ट्रिलियन के आगे जाके क्वाड्रिलियन होता है। तो एट पेटा इसकी सप्लाई है और रेट निकल के आया है, बहुत कम रेट निकल के आया है, zero point ten zero three eight four six ये रेट है। अब यहाँ देख सकते हो लिक्विडिटी ऐड हुई है, सिक्सटी थाउजेंड लिक्विडिटी है, वॉल्यूम अच्छा है, सप्लाई भी यहाँ पर देख सकते हैं एट पॉइंट जीरो वन पेटा, इतना वॉल्यूम है, सिक्स होल्डर्स है। तो अभी धीरे धीरे इसका रेट बढ़ना चालू हो जाएगा। तो एट प्रेजेंट बहुत कम रेट है, तो जैसा हमारा स्ट्रेटेजी स्ट्रेट जैसे हमारा स्ट्रेटेजी था कि रेट कम आता है तो हम होल्ड करने वाले। तो बाकी सब उनके जो स्टेटमेंट्स आए हैं, उनके जो अपडेट्स आए हैं टेलीग्राम चैनल में, ब्रिजिंग कैसे करना है, स्वैपिंग का तो उन्होंने अभी तक नहीं दिया है, तो वो मैं एक शॉर्ट में आपको बता देता हूं। मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे उनके लेके जाता हूं और वहां पर उनके जो आए हैं वो सिर्फ एक्सप्लेन कर देता हूं। तो दोस्तों देखो, अभी हम आ गए हैं उनके टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है, उनके टेलीग्राम चैनल पे आ गए हैं। अभी टेलीग्राम चैनल पे कल से ये न्यूज़ आई है, उन्होंने बिटकॉइन एफ का लोगो लगा दिया है, तो लोगो भी चेंज कर दिया है उन्होंने उनके टेलीग्राम चैनल में। और पहली न्यूज़ क्या है, how to swap, how to swap USDT to bitcoin F on Bitkip, MetaMask and Trust Wallet. तो यूएसडीटी से आप बिटकॉइन एफ कैसे खरीद सकते हो, ये वाला सिर्फ पोस्ट डाला है उन्होंने, तो इसमें वो सब दिया है उन्होंने। उसके बाद में एक वीडियो डाला है, वीडियो में भी उन्होंने वही बताया है, सिर्फ यूएसडीटी से आप बिटकॉइन एफ कैसे खरीद सकते हो, ये वाला वीडियो डाला है। उसके नीचे ये ट्वीट आया है, Here is a bridge link to transfer Bitcoin F to Bitget network. तो बिटगर्ट नेटवर्क से बाइनेंस नेटवर्क पर आप बिटकॉइन एफ कैसे लेकर जा सकते हो, ये लिंक उन्होंने दिया है। इस लिंक पर क्लिक करते हो तो ऐसे वाले पेज पे आएगा। तो आपके मोबाइल में बिटकीप और मेटामास्क दोनों एक ही मोबाइल में है, तो आप ये कॉइन ब्रिज कर सकते हो, मतलब यहाँ से वहां लेकर जा सकते हो। लेकिन आगे क्या लिखा है वो पढ़ लेना, उसके बाद भी कर देना। Copy the above link and paste in the wallets browser. Minimum amount, minimum amount कितना है बिटकॉइन एफ का? One billion, one billion bitcoin F अगर आपके पास है तो ही आप ब्रिजिंग कर सकते हो। और उसके लिए फीस कितनी लगने वाली है? थर्टी मिलियन बिटकॉइन एफ की फीस लगने वाली है। तो ये तो बहुत ज्यादा है ना। तो फिलहाल देखो हमारे पास रेट तो कम है, तो होल्ड करना सबसे अच्छा बनता है, होल्ड करना बेस्ट है। होल्ड तो हम करने वाले हैं, इतनी फीस क्यों देनी है, क्या देनी है। और आगे जाके फीस कम होती है और ये जो मिनिमम लिमिट होते हैं, जैसे जैसे लिक्विडिटी ऐड होती है, ये मिनिमम लिमिट भी कम कम होते जाता है। आगे की उन्होंने क्या लिखा है, if you don't need it don't move it. काय को मूव करते हो bitcoin F on the Bitget network, it is still trading normally, अच्छे से नॉर्मली ट्रेड कर रहा है। तो इनमें से उन्होंने ठीक बताया है कि अभी अगर आपको जरूरत नहीं है, आप विड्रॉ नहीं करना चाहते हैं तो आप ब्रिजिंग ना करें। तो बस इतने ही अनाउंसमेंट है इसमें, ज़्यादा कुछ उन्होंने स्वैपिंग के बारे में बताया नहीं है। और ये लास्ट पोस्ट अभी डाला है, यहाँ पर देखो स्वैप फ्रॉम बीएनबी और यूएसडीटी, मतलब यूएसडीटी से बीटीसीएफ को स्वैप कर सकते हो, then BTCF to bitcoin F. तो उन्होंने सिर्फ अभी बीटीसीएफ से बिटकॉइन एफ में कैसे स्वैप करना है, यूएसडीटी से बीटीसीएफ में कैसे स्वैप करना है, इसकी ही इंस्ट्रक्शन दी है। फिलहाल उन्होंने बिटकॉइन एफ को यूएसडीटी में कैसे स्वैप करना है, कहां पर करना है, क्या करना है, इसका कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं दिया। वो जब इंस्ट्रक्शन देंगे उनके इंस्ट्रक्शन से, प्रॉपर गाइडलाइन से ही हम बिटकॉइन एफ को यूएसडीटी में ट्रांसफर करेंगे। फिलहाल ब्रिजिंग के लिए ज़्यादा फीस लगती है तो हम वेट करेंगे। स्वैपिंग के लिए कितना फीस लगने वाला है ये तो अभी उन्होंने उनके अनाउंसमेंट चैनल में बताया नहीं है। जैसे ही वो अच्छे से अनाउंसमेंट डालते हैं, प्रॉपर अनाउंसमेंट डालती है, तो इस पर अच्छी वीडियो आ जाएगी। तो बस कोई भी चीज़ नहीं आती है तो हमें तुरंत नहीं करना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया bondex डाउनलोड नहीं करना चाहिए, सी एन एक्स का के आई सी नहीं करना चाहिए। उसी तरह इसे भी एक हफ्ता जाने दो। एक हफ्ता में ये लोग इनकी पॉलिसीज बहुत चेंज करते हैं, मिनिमम लिमिट कम कर देते हैं, गैस फी कम कर देते हैं। तो इन सब का हम वेट करेंगे, उसके बाद ही हम ब्रिजिंग और स्वैपिंग करने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि आपको ऐसे बेहतर अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। अगर आपको मेरा टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है या मुझे ट्विटर पे फॉलो करना चाहते हो तो इन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहीं पर विदा लेता हूं, कल फिर मिलेंगे इसी टाइम पर।